सेकेंड अगस्त 2020। जी हाँ दोस्तों, आज संडे है, पहली बात। दूसरा, आज इंटरनेशनल फ्रेंडशिप डे भी है। First Sunday of August celebrate किया जाता है इंटरनेशनल फ्रेंडशिप डे के नाम से, और ऐसा ये चलन काफ़ी सालों से चला आ रहा है। और सबसे अच्छी खास बात यह है कि बिशप कॉटन स्कूल, जहाँ से मैंने अपना स्कूलिंग किया है, वो तमाम दोस्तों को याद कर रहा हूँ, उनका साथ याद कर रहा हूँ, उनकी गालियाँ याद कर रहा हूँ, क्योंकि वो बिशप कॉटन हो या फिर मैंने अपना हायर सेकेंडरी और ग्रेजुएशन एसएफएस कॉलेज से किया है, जहाँ पर हमारे खेल और स्पोर्ट्स से काफ़ी रिलेटेड है, म्यूज़िक से रिलेटेड जितने फ्रेंड्स हैं, उन सबको याद कर रहा हूँ। और आज का दिन बहुत स्पेशल लग रहा है। सोचा आज मैं अपने नज़रिए से, जिसे मैं हमेशा कहता हूँ कि Triangle Theory ऑफ फ्रेंडशिप, इसके तहत मैं एक वीडियो कवर करूँ और आप तक पहुँचाऊँ तमाम उन दोस्तों के लिए। मसलन दोस्ती क्या है समझते हैं, फिर मैं बताता हूँ आपको कि मेरी थियरी Triangle Theory क्या है। दोस्ती में सॉरी या thanks नहीं होता है, वैसे बहुत कुछ नहीं होता है। सॉरी अगर कह दिया तो इसका मतलब यह है सारी गलती तेरी है। Thanks बोला तो कोई एहसान नहीं किया। I miss you ऐसे शब्द तो आते नहीं है, क्योंकि कहाँ मर गया था इतने दिन से, ऐसा है। I understand you, ये सब कुछ नहीं होता है। I understand you का मतलब ये होता है हमेशा क्या मैं, मैं ही तुझे समझूं, तू भी तो समझ ले भाई, ऐसा होता है। कभी-कभी ये होता है कि आप कभी किसी के, किसी को मार्क्स अच्छे मिल गए या कहीं किसी ने कुछ अच्छा कर लिया, सक्सेस या प्राप्त कर लिया, तो आप कहते हैं कि I am very happy for your success. इसका मतलब और कुछ नहीं होता है, ट्रीट दे, बहुत हो गया। <laughs> और कभी-कभी हम साथ में चलने के लिए आग्रह करते हैं दोस्तों को, please can you come with me there, we are going together. ये आम भाषा में जब हम अपने दोस्तों से एकदम मिरर हो जाते हैं, आईना हो जाते हैं, तो हम सीधा बोलते हैं ड्रामेबाजी बंद कर, चुपचाप चल, चलना पड़ेगा। तो दोस्तों दोस्ती और कुछ नहीं, लगभग ये मिला जुला हमारे कोलोक्वियल लैंग्वेज में सहजता से जो हम रहते हैं, आईना रहते हैं दोस्तों से, इसके मायने बस वही है। लेकिन एक कहानी याद आ रही है जो मेरे अपने दोस्त की है, वो मैं आपके नज़र करना चाहता हूँ, क्योंकि आज मेरा दोस्त नहीं है, मैं उसे भी याद कर लूँ, क्योंकि आज मैं जो भी हूँ, जो भी मेरी शख्सियत बनी है आज, वो सिर्फ दोस्तों के कारण बनी है। मार्टिन थॉमस, जी हाँ, ये मेरा सच्चा यार, साढ़े सत्रह साल वो रहा किडनी ट्रांसप्लांट के बाद में, और वो चला गया। लेकिन मेरी और मार्टिन की दोस्ती, दीपक चौधरी, ये हम तीन तिकड़ियाँ थी, हम तीनों ने एक ऐसा समय गुजारा जो मोस्ट कॉन्शियस बीइंग का था, जहाँ हमने पढ़ाई की और अपने अपने करियर में लगे। लेकिन वहीं एक दुखड़ा ये भी था कि मार्टिन उस वक्त आ, किसी एक लड़की से प्यार करता था और शर्ली नाम था। तो मार्टिन ने तय किया कि शर्ली से शादी करने वाला है, तो उसने अपने पापा से जाकर एक दिन तिथि निकाली और मार्टिन ने एक आकर रिक्वेस्ट किया, क्योंकि मार्टिन एक एक ऐसी ऐसा पर्सनालिटी था जो हमेशा दोस्त बनाता था। बहुत सारे दोस्त थे उसके, बहुत सारे सच्चे यार भी थे, मगर दोस्ती के नाम से बड़ा पॉपुलर था। मिठास, व्यवहार और मानसिकता बड़ी अच्छी होती थी, चाहे फिर उम्र का कोई बच्चा हो या फिर सबसे बुजुर्ग, मार्टिन थॉमस सबका सच्चा दोस्त हुआ करता था। जी हाँ दोस्तों, मार्टिन की मैं ये बात बता रहा हूँ कि डेट तय होता है, लेकिन मार्टिन अपने पिताजी से एक ही चीज़ कहते हैं कि अगर शादी होगी तो मेरी एक ही शर्त है, और वो शर्त यह है कि प्लीज़ मेरे इन दोस्तों को एक लिस्ट वो अपने पिताजी को देता है और कहता है कि ये लिस्ट है, इन्हें प्लीज़ बुला लीजिए। तो मार्टिन की जब शादी हो रही होती तो लैंडलाइन का ज़माना होता था और मार्टिन के पास सब नंबर बाय हार्ट याद होते थे। उसकी खासियत ये थी कि हर दोस्तों का गाड़ी का नंबर प्लेट याद था और उसको फ़ोन नंबर याद था। तो वो अपने तमाम दोस्तों के फ़ोन नंबर लिख के पापा को देता है। पापा बारी बारी से डायल करते हैं और उनको इनवाइट करते हैं। एक दिन वो भी आता है जब मार्टिन चर्च में खड़ा होता है और अपने पिताजी को पूछता है कि पिताजी सब दोस्त आ गए हैं। पिताजी कहते हैं, पिताजी शांत रहते हैं। जब वो चर्च के अंदर एंटर करता है और पीछे मुड़कर देखता है, जब फादर सामने आते होते हैं तो एक नज़र देखता है कि कितने दोस्त आए हैं और उसे थोड़ा सा नाराज़गी महसूस होती है क्योंकि उसके दस या पंद्रह ही दोस्त आते हैं। उन पचास से सौ की लिस्ट में मात्र दस और पंद्रह, वो थोड़ा सा नाराज़ होता है, थोड़ा गुस्सा होता है और पापा के पास जाकर कहता है। पापा समझ जाते हैं कि कुछ कहने वाला है, तो पापा उससे कहते हैं नाराज़ मत हो बेटे, मैंने सबको फ़ोन लगाए और मैंने एक ही चीज़ कही कि मार्टिन मुश्किल में है और वो आपकी मौजूदगी, आप सभी की मौजूदगी ये तारीख को चाहता है चर्च में। जो ये शब्द सुनते हैं अपने दोस्तों के बारे में नहीं सोचते हैं, वो दोस्त दोस्त नहीं होते हैं। लेकिन जो दोस्त वहाँ नज़र आए वो मार्टिन के सच्चे दोस्त थे और जो नहीं थे वो शायद मार्टिन का एक तरफा दोस्ती का करारनामा था। बहरहाल मैं ये आपको समझाना चाहता हूँ कि मार्टिन के पिताजी ने उस दिन मार्टिन को तीन बातें समझाई कि दोस्ती का मतलब ये है कि कभी आप हारते नहीं हैं। आप अगर हारते हैं तो सिर्फ अपना ईगो हारते हैं, क्योंकि दोस्त वो होता है जो आईना होता है, जैसे मैं पहले कह चुका हूँ। आईना दोस्तों को, दोस्तों के लिए या दोस्तों की तरफ एक चीज़ तो साफ कर देता है कि आप में कोई ईगो नहीं रहता है, आप बड़ा खुल के मिलते हैं, तो आपको लूज करने के लिए कुछ भी नहीं है, विन करने के लिए तो सब कुछ है। जो दिल के अंदर पहुंचे वो दोस्त, और जो दिल के अंदर पहुंचे वही शादी में मौजूद थे। दूसरी शिक्षा ये थी पिताजी की कि वो जो सबसे करीब है वो दिल के अंदर है, तो उन्हें कभी खोना नहीं। यही मार्टिन की भी शिक्षा रही है और वही उसके बिहेवियर में हमेशा नजर आया है। तीसरी चीज़, मार्टिन के पापा ने हमेशा कहा कि लव एंड अफेक्शन जो शेयर कर सकते हैं, दोस्ती का मतलब प्राप्त करना नहीं होता है, जो दे सकते हैं, जितना दे सकते हैं, जो दे सकते हैं वो आप दें, क्योंकि बदले में सिर्फ वही मिलेगा जो आप दे रहे हैं। जैसे अंग्रेजी में भी एक कहावत है, what goes around comes around, तो वैसा ही दोस्ती के मामले में है। तो दोस्तों, बड़ी मीठी होती है दोस्ती, बड़ी प्यारी होती है दोस्ती, एक एक हद के पार होती है दोस्ती। दोस्ती में आप सबसे ज़्यादा खुश रहते हैं, बहुत कम हुआ होगा कि दोस्ती में आपने एक्चुअली रोना रोया होगा। रोते तब है जब आपको लगता है कि मैं इसके पास जाऊंगा तो एक्चुअली ये मेरा और कोई हल ढूंढे ना ढूंढे, मगर मैं इसके सामने खुल के बोल लूँ, एक बार रो लूँ तो हैवी हार्ट कहते हैं। हैवी हार्ट जो होता है वो सेटल हो जाता है, वो डस्ट बाइट कर लेता है। तो इससे ज़्यादा और कुछ नहीं होता है। एक्चुअली अगर आप दोस्तों के पास जाएंगे किसी प्रॉब्लम के साथ तो वो इतने सारे सुझाव दे देते हैं आपको कि आप अपने प्रॉब्लम भूल जाते हैं। दोस्ती शायद इसी का नाम है। तमाम उन दोस्तों के लिए जिनके नाम मैं जिन नाम जिनके ले रहा हूँ वो ले चुका हूँ, जिन्हें याद कर चुका हूँ, लेकिन तमाम उन दोस्तों के लिए जो मेरे बिशप कॉटन के स्कूल फ्रेंड्स हैं और एसएफएस कॉलेज के फ्रेंड्स हैं और तमाम मेरे कोलीग्स हैं जो आज भी मेरे से जुड़े हैं, मैं उन सभी को आज इस वीडियो के माध्यम से हैप्पी फ्रेंडशिप डे कहता हूं। और जाते जाते यारो दोस्ती बड़ी ही हसीन है, ये ना हो तो क्या फिर बोलो ये जिंदगी है।